तो दोस्तों आज आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है Editorial Analysis सीरीज़ में। आज हम देखने वाले हैं the Hindu में प्रकाशित लेख ignore GDPR at your own peril. अब इसका मतलब क्या है, अगर संक्षेप में कहें तो ये आर्टिकल जो है भारत में व्यापक डेटा संरक्षण और कानूनों की आवश्यकता को, अपनी आवश्यकताओं को इंगित करता है। इसमें हम देखने वाले हैं प्री में पूछे गए प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन और इसके अलावा मेंस में पूछे गए क्वेश्चन, अभ्यास प्रश्न भी देखेंगे। ये दोनों लैंग्वेज में होने वाला है, जैसा कि मैं एडिटोरियल में करवाता हूँ। इसके अलावा आगे बढ़ने से पहले एक बात और बता दें, इसमें हम the Hindu, Indian Express और बहुत सारे जितने इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर हैं उनके इंपॉर्टेंट आर्टिकल कवर करते हैं। ये हमारा Telegram Channel है studyon IAS, इसको आप सर्च कर सकते हैं, यहाँ पर आपको इसकी pdf मिलेगी। तो जहाँ तक बात रही कि जब आती है मामला डाटा प्राइवेसी की, तो ये आपके निजता के अधिकार से जुड़ता है, जो आपको आर्टिकल 21 के तहत जो अधिकार दिए गए हैं, मूल अधिकार, उससे संबंधित की मामला है। तो हम आगे आने वाले स्लाइड में देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या-क्या इसके बारे में अपने जजमेंट दिए हैं और क्या-क्या हमारे अधिकार इसके बारे में मौजूद है और भारत सरकार की पहल क्या है। तो बात करें तो पेरल की, GDPR की बात करें, जन, जनरल data protection रेगुलेशन की बात कर रहा है, तो यूरोपीय यूनियन ने अपना data protection रेगुलेशन पास किया है, तो उससे बहुत सारे जो है अदर कंट्री भी उससे प्रभावित हैं। तो चलिए देखते हैं आगे इसका मतलब और व्यापक रूप में समझते हैं क्या मतलब है इसका। ध्यान रखिएगा ये आर्टिकल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके पॉलिटी की दृष्टि से, चाहे आपकी राज्य व्यवस्था हो या साइंस एंड टेक, दोनों की दृष्टि से। अगर बात करें भारत की, तो उससे पहले थोड़ा सा भूमिका देख लेते हैं। तो एक तो ज़माना डिजिटल युग में है, जिसमें अगर बात करें डिजिटल युग में आपका पर्सनल डाटा, पर्सनल डाटा जो है उसका संग्रहण और प्रसंस्करण डिजिटल इकोसिस्टम के अंदर संचार एवं एवं लेन देन का आधार बन गया है। लेकिन वहीं डिजिटल टेक्नोलॉजी के उसके मिसयूज की संभावना से पर्सनल डेटा की सुरक्षा के संबंध में चिंताओं को भी जन्म दिया है। इसी को देखते हुए यूरोपीय यूनियन का जो जनरल data protection रेगुलेशन ढांचे का एक प्रमुख उदाहरण बना है। ठीक है, यानी जो मिसयूज हो रहा है उसी के देखते हुए यूरोपीय यूनियन ने GDPR अपना रेगुलेशन बनाया है और उसी को देखते हुए विश्व के बहुत सारे देश सोच रहे हैं कि ऐसा रेगुलेशन बनाने के लिए। अगर बात करें भारत में, तो भारत में पर्सनल डाटा के संरक्षण के लिए digital personal data protection bill, इसके अलावा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट यानी आईटी एक्ट जैसी कई पहलों के माध्यम से अपने डेटा संबंध शासन यानी डेटा गवर्नेंस को मजबूत करने का प्रयास कर रहा है। भारत में डिजिटल इंडिया अधिनियम द्वारा आईटी अधिनियम 2000 में प्रतिस्थापित करना भी प्रस्ताव प्रस्तावित है। यानी अभी भारत के पास कोई व्यापक जो है जनरल data protection रेगुलेशन नहीं है लाइक यूरोपीय यूनियन, लेकिन कई एक्ट के माध्यम से ये डाटा को प्रोटेक्शन देता है। अब बात करेंगे ईयू का जो है जनरल डाटा रेगुलेशन, ठीक है, यानी what are the global regulation regarding data governance, ठीक है। तो GDPR जो है पर्सनल डेटा के प्रसंस्करण हेतु एक व्यापक डेटा संरक्षण कानून पर केंद्रित है। इसमें जो है निजता गोपनीयता का अधिकार यानी right to privacy मौलिक अधिकार के रूप में स्थापित किया गया है, जो व्यक्ति की गरिमा उसके द्वारा सृजित डेटा यानी उत्पन्न डेटा पर उसके अधिकार का संरक्षण करने पर लक्षित है। GDPR की बात करें, उस पर द्वारा लगाए गए जुर्माने या दंड की बात करें तो विश्व भर के संगठनों को इस संबंध में अनुपालन को प्राथमिकता देने के लिए प्रेरित किया है। इस क्रम में Google, WhatsApp, British Airways, Marriott सहित कई बड़ी कंपनियों को पर्याप्त जुर्माना लगाया गया है। जो इसके अलावा बात करें तीसरे विश्व के देश देशों पर डेटा ट्रांसफ़र के संबंध में GDPR के सख्त मानदंडों के कारण यूरोपीय संघ के परे भी डेटा सुरक्षा ढांचे को प्रभाव पड़ा है। ठीक है, जो मैंने अभी इंग्लिश में पढ़ाया, सॉरी हिंदी में बताया, उसका ये इंग्लिश रूपांतरण है, आपको जो इंग्लिश मीडियम से वो यहाँ से देख सकते हैं। अब बात करें यूएसए में data protection को लेकर क्या क्या रेगुलेशन है, तो अमेरिका में निजता के अधिकार या सिद्धांतों का कोई व्यापक सेट मौजूद नहीं है। यहाँ पर सीमित स्तर पर क्षेत्र जो है विशिष्ट रेगुलेशन मौजूद है और सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र के प्रति जो है इनका जो है भिन्न भिन्न दृष्टिकोण अपनाया गया है डेटा सुरक्षा को लेकर। और यूरोपीय संघ की तरह जो है अमेरिका के पास GDPR की तरह डेटा का उपयोग संग्रहण प्रकटीकरण के संबोधित करता है। इसके अलावा बात है पर्सनल इन्फॉर्मेशन के संबंध में सरकार की गतिविधियों एवं शक्तियों को अच्छी तरह से परिभाषित किया गया है और इन्हें निजता एक्ट, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र, गोपनीयता अधिनियम जैसे व्यापक कानूनों द्वारा समर्थित है। नेक्स्ट बात करें चीन के पास क्या है data protection के लिए, तो डेटा गोपनीयता सुरक्षा पर पिछले दो वर्षों में जारी किए गए चीन के नवीन कानूनों में personal date personal information protection law शामिल है, जो नवंबर 2021 में लागू हुआ। इससे चीन में डेटा प्रिंसिपल्स के संबंधित विशेष अधिकार प्राप्त हुए, जिससे पर्सनल डेटा के दुरुपयोग को रोकने के लिए प्रयास किया गया है। सितंबर 2021 में लागू हुए डेटा सिक्योरिटी लॉ द्वारा व्यावसायिक डेटा महत्व के स्तरों को आधार पर डेटा को वर्गीकृत करना आवश्यक बन गया है तथा सीमा पार ट्रांसफ़र पर नए प्रतिबंध लागू किए गए हैं। तो ये जो है चीन से संबंधित data protection को लेकर वहाँ के रेगुलेशन है। अब बात करेंगे डेटा गवर्नेंस को लेकर जो है भारत में क्या प्रोविजंस हैं, तो सबसे पहला आईटी एक्ट जो है अमेंडमेंट 2008, इसके तहत भारत में कुछ गोपनीयता संबंधी प्रावधान किए गए हैं। हालांकि ये प्रावधान व्यापक रूप से कुछ स्थितियों के लिए विशिष्ट हैं, जैसे मीडिया मंचों पर किशोरों और बलात्कार पीड़ितों का नाम प्रकाशित करने पर प्रतिबंध आरोपित करता है। इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट मामला था right to privacy का, जस्टिस के एस पुट्टास्वामी जो सेवानिवृत्त होते उनके बनाम जो है भारत संघ मामला था 2017 में। तो ये जस्टिस पुट्टास्वामी थे और भारत सरकार के बीच 2017 का मामला था। इसमें नौ न्यायाधीशों के पीठ ने सर्वसम्मति से निर्णय दिया कि भारतीयों को संवैधानिक रूप से संरक्षित यानी प्राइवेसी का फंडामेंटल राइट प्राप्त है, जो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जो है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अंतर्निहित अंग है, यानी fundamental right to privacy that is intrinsic part of the life and liberty under the article 21। ठीक है, तो निजता के अधिकार की व्याख्या की थी आर्टिकल 21 के तहत। ठीक है, अब चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं जस्टिस पुट्टास्वामी केस थोड़ा सा क्या था इसके बारे में देख लेते हैं। तो इसका संबंध अगर आ जाए एग्जाम में, प्रीलिम्स आपसे पूछा जाए कि जस्टिस पुट्टास्वामी केस किससे संबंधित है, आपको ध्यान रखना है right to privacy article 21 से संबंधित है। ठीक है, यानी अगर आमतौर पर प्राइवेसी का मतलब समझे तो निजता अकेले रहने के अधिकार का रूप में परिभाषित किया जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने केएस के ऐतिहासिक फैसले में निजता के उसके महत्व को बताया तथा पुट्टास्वामी बनाम भारत संघ 2017 में ये जो है निर्णय आया था। निजता के अधिकार को अनुच्छेद 21 के तहत जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के आंतरिक भाग के रूप में संविधान के भाग तीन द्वारा जो है आपको गारंटी कृत स्वतंत्रता प्राप्त है। पुट्टास्वामी फैसले में कहा गया निजता के अधिकार भारत के संविधान अनुच्छेद 14, 19, 21 के तहत एक मौलिक संविधान संवैधानिक अधिकार है। ठीक है, तो ये हो गया ब्रीफ नॉलेज आपको right to privacy के रूप में आपके क्या निर्णय आ चुके हैं। नेक्स्ट बात करते हैं पुट्टास्वामी के आगे आया बी एन कृष्णा समिति। तो बी एन कृष्णा समिति जो है data protection के लिए एक विशेषज्ञों की समिति गठन की गई थी, उसके अध्यक्ष थे। ठीक है, तो बी एन कृष्णा समिति का संबंध आपको ध्यान रहना चाहिए data protection से है, और पुट्टास्वामी का संबंध जो है right to privacy से है। 2018 में ये डेटा संरक्षण विधेयक के मसौदे के साथ अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। इस रिपोर्ट में भारत के निजता कानून के मजबूत करने के लिए अनुशंसा की गई थी, जिसमें डेटा प्रसंस्करण और संग्रहण प्रतिबंध लगाना, डेटा संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना करना और राइट टू फॉरगॉटन और डेटा स्थानीयकरण यानी डेटा लोकलाइजेशन आदि पहलुओं को शामिल किया गया था। ठीक है, तो राइट टू बी फॉरगॉटन जो है अनुच्छेद 21 के अंतर्गत आपके एक मौलिक अधिकार के रूप में सुप्रीम कोर्ट ने इसकी व्याख्या की है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करेंगे सूचना प्रौद्योगिकी मध्यवर्ती दिशा निर्देश डिजिटल मीडिया आचार संहिता नियम 2021। तो आईटी नियम 2021 सिंपल लैंग्वेज में कहा जाए तो के द्वारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को अपने कंटेंट में बृहद तत्परता रखने हेतु बाध्य किया गया है। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट जो है digital personal data protection bill. यह विधेयक भारत के अंतर डिजिटल पर्सनल डेटा प्रसंस्करण के एक ऐसी स्थिति लागू होता है जहां इस तरह के ऑनलाइन एकत्र किया जाता है अथवा ऑफलाइन एकत्र कर डिज़ाइन यानी डिजिटाइज किया जाता है। यह भारत के बाहर ऐसे प्रसंस्करण यानी प्रोसेसिंग पर भी लागू होगा जो भारत में वस्तुओं और सेवाओं की पेशकश या भारतीय व्यक्तियों की प्रोफाइलिंग पर लक्षित है। ठीक है, यानी the bill will be apply the processing of digital personal data within India where such data is the collected online और collected offline and digitalize. It is also apply such processing outside India if it for offering goods and services or prof-, profiling individuals in India. ठीक है, तो ये जो है लागू होगा, ऑफलाइन हो, ऑनलाइन हो या भारत के बाहर भी हो, जो भारत के अंदर जो है सर्विसेज प्रोवाइड करवाने की घोषणा करता हो। इसके अलावा बात करें तो इसके तहत जो है पर्सनल डेटा को केवल वैध उद्देश्य के लिए जो है आप प्रोसेसिंग और रिसर्च किया जा सकता है और इसके लिए जो है आपको उस व्यक्ति की सहमति की आवश्यकता प्राप्त होनी चाहिए। कुछ मामलों में मान लिया जाता है कि सहमत प्राप्त है। डेटा फिड्यूसरी डेटा प्रशुद्धता बनाए रखने और डेटा को सुरक्षित रखने के उद्देश्य से पूरा होने के बाद डेटा को समाप्त करने के लिए उत्तरदायी है। अब ये डेटा फिड्यूसरी है क्या, को ऐसे व्यक्ति के रूप में परिभाषित किया गया है जो अकेले या अन्य व्यक्तियों के साथ मिलकर व्यक्तिगत डेटा प्रसंस्करण के उद्देश्य के और सा-, साधनों को निर्धारित करता है। ठीक है, नेक्स्ट बात करें तो यह जो विधेयक है वह व्यक्तियों और कुछ को कुछ और अधिकार देता है, जिसमें सूचना प्राप्त करने, सूचना में सुधार करने, मिटाने यानी राइट टू फॉरगॉटन करने और शिकायत निवारण का अधिकार भी शामिल है। केंद्र सरकार राज्य की सुरक्षा, लोक व्यवस्था, अपराधों की रोकथाम जैसे निर्दिष्ट अधिकारों के हित में विधेयक प्रावधानों के अनुप्रयोग से सरकारी एजेंसियों को छूट दे सकती है। केंद्र सरकार विधेयक के प्रावधानों का पालन न करने के संबंध में निर्णय लेने हेतु भारतीय डेटा संरक्षण बोर्ड की स्थापना करेगी। तो ये प्रावधान है इस एक्ट में। ठीक है, नेक्स्ट बात करें तो आईटी एक्ट 2000 को डिजिटल इंडिया एक्ट 2023 से प्रतिस्थापित करने का प्रस्ताव रखा गया है। आईटी अधिनियम में मूल रूप से केवल ई कॉमर्स लेन देन को सुरक्षा करने और साइबर अपराध को प्रभावित करने के लिए डिजाइन किया गया था। यह वर्तमान में साइबर सुरक्षा के परिदृश्य की जटिलताओं के रूप में पर्याप्त रूप से निपटने और डेटा गोपनीयता के अधिकारों को संबंधित समस्याओं को हल करने में सक्षम नहीं है। इसीलिए जो है इसको रिप्लेस करके डिजिटल इंडिया एक्ट 2023 लाया जा रहा है।
तो इसके माध्यम से अधिक नवाचारी, अधिक स्टार्टअप्स को सक्षम करने और साथ ही सुरक्षा, विश्वसनीय जवाबदेही के संदर्भ में भारत के नागरिकों की रक्षा के रूप में भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए एक कैटलिस्ट का के रूप में कार्य करने पर केंद्रित है। नेक्स्ट बात करेंगे what are the challenges with data governance in India, यानी चुनौतियाँ क्या है डाटा गवर्नेंस को लेकर। सबसे पहली चुनौती है कि अपर्याप्त जागरूकता। ठीक है, भारत में डेटा सुरक्षा सुनिश्चित करने की राह प्राथमिक बाधाओं में से एक है। डेटा सुरक्षा के महत्व, डेटा उल्लंघनों से जुड़ी संभावित जोखिमों के बारे में व्यक्तियों के संगठनों के बीच समझ सीमित है। तो उसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, पर्सनल डेटा की सुरक्षा के लिए आवश्यक सावधानी बरतने में कठिनाई हो सकती है। नेक्स्ट क्या है, प्रवर्तन का कमजोर होना, यानी legal framework concerning data protection in India lacks robust mechanism for enforcing compliance. ठीक है, दूसरा क्या है, दूसरा है मानकीकरण का अभाव, यानी भारत में डेटा संरक्षण नियमों के कार्यान्वयन प्रवर्तन यानी इन्फोर्स इन्फोर्सिंग का एक प्रमुख बाधा यह है कि विभिन्न संगठनों के बीच इस संबंध में मानकीकरण, ठीक है, यानी स्टैंडर्डाइजेशन का अभाव है। data protection प्रोटोकॉल की एकरूपता में कमी, इसके अनुपालन प्रयासों की समझ चुनौतियाँ उत्पन्न होती हैं। तो ये इसके अलावा अन्य कमी ये है कि चुनौती है कि संवेदनशील डेटा के लिए अपर्याप्त सुरक्षा उपाय है। ठीक है, भारत में डेटा सुरक्षा और स्वास्थ्य डेटा, बायोमेट्रिक डेटा या संवेदनशील डेटा के लिए पर्याप्त सुरक्षा उपाय करने में विफल रहा है। ठीक है, इसलिए भी चिंता का विषय है। नेक्स्ट बात करेंगे तो अब आगे की राह क्या होनी चाहिए भारत में, तो रोल मॉडल के रूप में सरकार, यानी government as a role model, एक डेटा फिड्यूसरी और प्रोफेसर के रूप में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका को देखते हुए सरकार को चाहिए कि data protection को प्राथमिकता देने के संदर्भ में रोल मॉडल के रूप में कार्य करे। इसके अलावा प्रभावी यानी इफेक्टिव गवर्नेंस को सुनिश्चित करने के क्रम में संसदीय न्यायिक परीक्षण के साथ स्वतंत्र और सशक्त डेटा संरक्षण बोर्ड की स्थापना किया जाना महत्वपूर्ण है। ये सरकार को करना चाहिए प्राइवेसी को ध्यान में रखते हुए। नेक्स्ट बात करें तो सरकार को ये भी चाहिए कि नवाचार रेगुलेशन को संतुलित करना महत्वपूर्ण है। पर्सनल डेटा की सुरक्षा के कड़े नियम आवश्यक है, लेकिन अत्यधिक निर्देशात्मक और प्रतिबंधात्मक मानदंड नवाचार को रोक सकते हैं। यानी अगर आप जो है ओवर प्रोटेक्शन दे देंगे तो उसमें जो भी इनोवेशन होता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट के बीच में, तो वो उसको नवाचार को, इनोवेशन को रोक देगा।
और सीमा पार डेटा प्रवाह को बाधित कर सकते हैं। पर्सनल डेटा को प्रभावी ढंग से रक्षा करते हुए इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए सही संतुलन बनाए रखना, यानी मध्यम मार्ग का पालन करना चाहिए गवर्नमेंट को। इसके अलावा अगर बात करें तो आपको अगर एक रोबस्ट data protection लॉ को बनाना है तो डिजिटल शासन में व्यापक ढांचा केवल एक पहलू है। व्यापक रेगुलेशन सुनिश्चित करने के लिए साइबर सुरक्षा, प्रतिस्पर्धा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और अन्य प्रासंगिक क्षेत्रों में भी योगदान दिया जाना चाहिए। जैसे अगर बात करें यूरोपीय संघ का दृष्टिकोण, जिसमें उसने डाटा अधिनियम, डिजिटल सेवा act, digital market act, AI act जैसे अतिरिक्त पहलुओं को भी शामिल किया है, हमारे लिए भी ये जो है इम्पोर्टेंट रखता है कि इसको देखकर जो है हम भी ऐसी ऐसी चीज़ों को इसमें शामिल करें। ठीक है, तो ये हमारा आज का आर्टिकल एनालिसिस हो गया। अब चलते हैं प्री में पूछे गए कुछ क्वेश्चन को देख लेते हैं। उसके पहले अभ्यास प्रश्न को देख लेते हैं। आज के इस आर्टिकल से जुड़े अभ्यास प्रश्न की बात करें तो भारत में एक सशक्त data protection को लागू करने में विद्यमान चुनौतियों को प्रकाश डालते हुए देश में डेटा सुरक्षा बढ़ाने के लिए आवश्यक रणनीति के सुझाव दीजिए। 150 वर्ड में ये लिखना है, यहाँ पर इंग्लिश दिया गया है। UPSC 2021 में प्रीवियस ईयर प्रीलिम्स के क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। right to privacy, ठीक है, संविधान में किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है, इसका आपको आंसर बताना है। तो ये आर्टिकल 21 के अंतर्गत आता है। ठीक है, इसके अलावा तो बात करें तो इसमें एक क्वेश्चन पूछा गया था 2018 में प्रीलिम्स में, निजता के अधिकार को जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के आंतरिक भाग के रूप में संरक्षित किया जाता है। भारत के संविधान निम्नलिखित में किससे उपयुक्त कथन सही और समुचित ढंग से आर्थित होता है? तो ये जो है अभी मैंने बताया जस्टिस पुट्टास्वामी केस मैंने बताया था 2017 में इसका निर्णय आया था, उसके बाद 2018 में ये क्वेश्चन पूछा था। आर्टिकल 21 के तहत जो है ये आपको मिलेगा, ठीक है, और संविधान के भाग 3 में आपको ये स्वतंत्रता की गारंटी दी गई है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं कि प्रीवियस ईयर मेंस में पूछे गए क्वेश्चन की बात करें, इससे संबंध 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था, निजता के अधिकार सर्वोच्च न्यायालय के नवीनतम निर्णय के आलोक मौलिक अधिकारों का विस्तार परीक्षण कीजिए। और जस्टिस पुट्टास्वामी केस कब आया था? तो जस्टिस पुट्टास्वामी केस आया था 2017 में, इसका निर्णय आया था 2017 में। देखिए ये भी क्वेश्चन आया 2018 में right to privacy से क्वेश्चन आया। ठीक है, लगातार मतलब जो न्यूज़ में है इंपॉर्टेंट है और जो आपसे संबंधित है, यानी आपके राइट से संबंधित है, तो आपके पॉलिटिकल वे में हो, साइंस एंड टेक में हो, आपको अलग-अलग जोड़ के ये सब देखना है। तो आप भी संभावनाएं व्यक्त करने लगेंगे क्या क्वेश्चन आने वाले हैं। ठीक है, ये हमारा Telegram Channel है, यहाँ से स्कैन कर लेंगे आपको इसका pdf मिल जाएगा, या फिर studyon IAS नाम से सर्च कर दीजिए। studyon PCS UPSC को subscribe कर सकते, सकते हैं, studyon IAS को subscribe कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट एडिटोरियल सीरीज में।